So hey guys, welcome back to uncover tech. तो आज भी मैं आपके लिए एक नया वीडियो लेकर आ चुका हूँ। तो इस वीडियो में बात करने वाले एक फ़ोन के स्टैंड की, जो कि मैंने परचेस किया था अमेज़न से कुछ दिनों पहले ही। तो मैंने इसका बहुत सारा रिव्यू देखा, मुझे लगा कि अमेज़न में ये मुझे अच्छा लगा तो मैंने इसे मंगवा लिया। इसकी रेटिंग अच्छी थी अमेज़न पे और ये आपको मोबाइल और आईपैड्स, टैबलेट सबके लिए सपोर्टेड है। और जो इसकी प्राइस है ये आपको 799 दिखाएगी, लेकिन इसका जो असली प्राइस है मुझे 400 पड़ी, यानी कि आपको 400 टू 500 के अंडर ये मिल जाएगी अगर आप ऑनलाइन परचेस करते हो। और अगर हम बॉक्स में खोल के देखो कि बॉक्स के अंदर क्या क्या है, तो बॉक्स को खोलते ही आपको एक रैपर में पैक किया मिलेगा। बस ये एक आपको जो स्टैंड है जो हमने मंगवाया है यही आपको मिलेगा और उसमें कुछ आपको एक्स्ट्रा चीज़ें नहीं मिलती, बस एक स्टैंड ही है। तो चलिए अब हम स्टैंड को निकाल के देख लेते हैं कि इसके अंदर आपको क्या क्या मिलेगा और क्या क्या इसमें अलग अलग से फीचर्स हैं। आपको सबसे पहले देखते ही फील हो जाएगा कि ये स्टैंड कितना कॉम्पैक्ट है और ये कितना पॉकेटेबल है। आप इसे कहीं भी बैकपैक में रख सकते हो या फिर कहीं पे भी लेके ट्रैवल कर सकते हो। और क्योंकि आप इस स्टैंड का रिव्यू देख रहे हो तो मुझे लगता है कि आप दो चीज़ों के लिए देख रहे हो, या तो आपको मीडिया कंजप्शन करना है, वेब सीरीज देखनी है या फिर मूवीज़ देखनी है, या तो आपको ड्रॉ करना है या फिर आपको कुछ पढ़ना है अपने फ़ोन पे या फिर आपके टैबलेट पे। तो उसी पर्सपेक्टिव में मैं आपको इस स्टैंड का रिव्यू दूंगा और मैं आपको बताऊंगा कि ये कैसा है। तो सबसे पहली बात तो इसमें आपको एक नीचे एक रबर सिलिकॉन का पैड मिलता है, जिससे कि क्या होता है कि ये एक ग्रिप लगता है। अगर आप किसी स्लिपरी सरफेस पर रखते हो तो एक ग्रिप मेंटेन करके रखता है, जिससे कि स्लाइड नहीं करता, ये बहुत ही स्टर्डी फील होता है। और जब मैंने इसे अपने टेबल पर रखा तो आप देखोगे जैसे मैं अपने इसे खोल के रखूँगा तो ये मुझे बहुत ही स्टर्डी फील हुआ, ये मुझे कहीं से भी फ्लिम्जी फील नहीं होता। ये सस्ता तो है लेकिन आपको क्वालिटी अच्छी खासी प्रोवाइड करता है, क्योंकि portronics ब्रांड मुझे लगता है अच्छा खासा प्रोडक्ट आपको दे देता है। नेक्स्ट अगर आप इस स्टैंड के फीचर के बारे में देखो तो इसमें आपको एक बटन मिल जाएगा जिसमें लिखा होगा प्रेस here to slide. तो इसे आप प्रेस करके आप इसकी हाइट को एडजस्ट कर सकते हो, जो कि बहुत सही है। और ये एक फीचर है जो कि स्टैंड में रहना ही चाहिए। अगर आप किसी फ़ोन के स्टैंड या फिर टैबलेट स्टैंड को ले रहे हो तो आप इसे एडजस्ट कर सकते हैं अपने हाइट को, यानी कि आपने फ़ोन रखा है तो आप उसे आसानी से एडजस्ट कर सकते हो। और ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, मैंने इसे टेस्ट किया था। तो मैं आपको चलिए स्टैंड पे दिखा देता हूँ कि आप अगर फ़ोन रखते हो या फिर आपने टैबलेट को रखते हो तो आपको कैसा फील होता है या फिर कैसा एक्सपीरियंस आपको मिलेगा। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हो कि मैंने अपने फ़ोन को इस स्टैंड पर लगा दिया और मैं इस पर आपको कोई वीडियो प्ले करके दिखा देता हूँ। तो इस तरह से आपको वीडियो को प्लेबैक का एक्सपीरियंस मिलेगा। अगर आप देखोगे कि यहाँ पे जो एंगल है इससे आप एडजस्ट भी कर सकते हो, यानी कि अगर मैं साइड से दिखा तो साइड प्रोफाइल देखोगे तो कितना टिल्टेड आप देख सकते हो और इसे आप एडजस्ट भी बड़ी आसानी से कर सकते हो। अगर आप चाहते हो तो कि आपको अगर आपको एंगल पर ठीक से दिख नहीं रही, फिर आपको कलर अच्छे से नहीं दिख रहे तो आप इसे आसानी से एडजस्ट कर सकते हो। और उसकी हाइट को आप भी एडजस्ट कर सकते हो, जैसे कि मैंने आपको बटन दिखाया था उसी से आप इसकी हाइट को एडजस्ट कर सकते हो और उस हाइट पे होने के बावजूद भी आप इसके एंगल को सेट कर सकते हो, जो कि बहुत सही है। अगर आप देखोगे, अगर आपको कुछ काम है जिसके लिए आपको स्ट्रेट चाहिए तो आप फ़ोन को अच्छा खासा एंगल पे रख सकते हो, जो कि मुझे लगता है बाकी स्टैंड में आपको शायद नहीं मिलेगा इस प्राइस रेंज में। तो जैसे कि आप देख सकते हो कि मैंने इसे अपने फ़ोन को पूरी तरह से स्ट्रेट कर दिया है, जो कि बहुत सही दिख रहा था। और इसमें कलर में आपको कोई डिस्टॉर्शन देखने को नहीं मिलेगा। अगर आपको फ़ोन में कुछ भी प्रॉब्लम होती है तो आप इसे स्टैंड को एडजस्ट कर सकते हो, जिससे कि आपको कलर में कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा।
एक बुरी बात मुझे इस स्टैंड की ये लगी कि आप इसकी हाइट को बीच पे नहीं रख सकते, या तो आप इसे एकदम ऊपर रख सकते हो या तो एकदम नीचे रख सकते हो। आप इसे बीच में सेट नहीं कर सकते, नहीं तो आपको देख सकते हो कि ये कैसे स्लाइड करता है। तो आपको या तो सबसे ऊपर रखना होगा या तो एकदम नीचे रखना होगा, आप बीच में इसे एडजस्ट नहीं कर सकते हाइट को। और जैसा कि आप इस स्टैंड को लैंडस्केप में यूज़ कर सकते हो, उसी तरह से आप इसे पोर्ट्रेट में भी यूज़ कर सकते हो। आप जैसे कि इस तरह से अपने फ़ोन को रख सकते हो, उसके बाद अपने टच स्क्रीन को भी यूज़ कर सकते हो बड़ी आसानी से। और इसमें आपको ग्रिप जो है बहुत अच्छे से काम करता है, ये स्लाइड भी नहीं करता और अपने एंगल को भी चेंज नहीं करता। तो चलिए अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि अगर आप अपने टैबलेट को यूज़ करते हो इस स्टैंड में तो किस तरह से आपको एक्सपीरियंस मिलता है। तो जैसा कि आप देख सकते हो कि मैंने इस पर अपने आईपैड को रखा है और इसका जो एंगल आप अच्छे से एडजस्ट भी कर सकते हो और जो इसका स्ट्रेंथ है मुझे बहुत ही सही लगा, क्योंकि ये इस प्राइस रेंज में होने के बावजूद भी स्टैंड ये आपको आईपैड को बड़े अच्छे से एडजस्ट कर लेता है, क्योंकि ये आईपैड बहुत ही भारी होता है, फिर भी ये इसने बड़ी आसानी से एडजस्ट कर लिया है। और जैसे कि मैंने कहा था कि मुझे फ़ोन में कोई मीडिया कंजप्शन में कोई दिक्कत नहीं हुई, उसी तरह से मुझे आईपैड में भी कोई मीडिया कंजप्शन में कोई दिक्कत नहीं हुई। मैंने इसमें बड़ी आसानी से यूट्यूब वीडियोस देख लिए और क्योंकि इसका वेट ज़्यादा है फिर भी मुझे कोई दिक्कत नहीं हुई, इस स्टैंड ने इसे बड़ी आसानी से हैंडल कर लिया। और एक बात यह है कि आप जब इस स्टैंड को यूज़ कर रहे हो अपने आईपैड में या फिर टैबलेट में तो इसे रोटेट करने की कोशिश ना करें, क्योंकि ये मुझसे एक बार गिर चुका है, क्योंकि इसका जो रबड़ है बहुत ही स्टिकी हो जाता है और क्योंकि इसका वेट बहुत ज़्यादा हो चुका होता है तो ये बहुत ही स्टिकी हो जाता है आपको स्लिपरी सरफेस में, तो आप इसे गिरा सकते हैं अगर आप इसे रोटेट करते हैं तो। और एक बात यह है कि आप इसे पोर्ट्रेट में भी बड़े आसानी से यूज़ कर सकते हो, जैसे कि मैंने आपको फ़ोन में दिखाया था, आप इसे भी पोर्ट्रेट में यूज़ कर सकते हो, आप इसके टच को यूज़ कर सकते हो, फिर भी ये अपना एंगल चेंज नहीं करता या फिर कोई स्लिपरी आपको देखने को नहीं मिलता। और अगर हम बात करें इसे चार्जिंग करने की तो आप इसे फ़ोन में बिल्कुल आसानी से चार्ज कर सकते हो यूज़ करते करते। अगर आप लैंडस्केप में भी कोई मूवीज़ देख रहे हो तो उससे तो चार्ज कर ही सकते हो, लेकिन अगर आप पोर्ट्रेट में भी देख रहे हो तो आप इसे बड़ी आसानी से चार्ज कर सकते हो, जिससे कि आपको मीडिया कंजप्शन में कोई दिक्कत नहीं होगी अगर आपका फ़ोन लो है इस स्टैंड को यूज़ करते हुए भी। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा, हेल्पफुल लगा तो please do like this video, share this video and also press the bell icon for more tech related videos. Thank you.